बाज़ार से मिलने वाला मसाला salted corn किसे नहीं पसंद? और अगर मैं कहूँ कि मसाला salted corn बाज़ार के जैसा घर पर ही बन जाएगा तो ट्राई करेंगे आप? स्वागत है आप सबका SG Food World में। आज मैं लाई हूँ आपके लिए मसाला salted corn की रेसिपी, जिसे खाना तो आसान है ही, पर बनाना उससे भी आसान है। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक भुट्टा, और अगर आप कॉर्न का पैकेट ले रहे हैं तो दो कप यानी कि 240 ग्राम। एक भुट्टे के दो टुकड़े करके इसको स्टीम करने के लिए हम रख देंगे। हाई टू मीडियम फ्लेम पर इसे स्टीम करेंगे। 10 से 15 मिनट के बाद आप एक दाना निकाल के चेक करें नाइफ़ की मदद से। अगर ये आसानी से दब रहा है तो मतलब कॉर्न स्टीम हो चुके हैं। अब भुट्टे को थोड़ा ठंडा होने देंगे क्योंकि हमें इसके दाने निकालने हैं। जब ये ठंडा हो जाए तो दाने निकाल लेंगे। दाने निकालने के लिए आसान तरीका ये है कि एक लाइन नाइफ़ की मदद से निकाल लें, उसके बाद थंब प्रेशर से दूसरी तीसरी सारी लाइंस आप इजीली निकाल पाएंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऐड करेंगे कॉर्न जो हमने अभी निकाले हैं, और साथ ही ऐड करेंगे डेढ़ टीस्पून मेल्टेड बटर। अच्छे से सौटे कर लेंगे। जब बटर और कॉर्न अच्छी तरह मिल जाएं तो गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और कॉर्न को एक गहरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब जो भी इंग्रेडिएंट्स हम डालेंगे वो स्पून की मदद से मिक्स करते जाएंगे। सबसे पहले ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच kutti mirch, आधा चम्मच नमक। नमक अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच chat masala, एक चौथाई चम्मच से कम काली मिर्च पिसी हुई, आधा चम्मच नींबू का रस खट्टेपन के लिए। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, बिल्कुल बाज़ार की तरह। बहुत ही आसान रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिएगा। मिलेंगे ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.